हेलो दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे शिमला मिर्ची का स्टार्टर। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। फ्रेंड, एक बार आप इसे बना लोगे ना तो इसे बार-बार बनाओगे। खाने में बहुत ही मज़ेदार है और देखने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग है। तो फ्रेंड, देर किस बात की, चलो शुरू करते हैं। तो मैंने ले लिया है दो शिमला मिर्ची। शिमला मिर्ची अच्छे बड़े आकार का लिया है। तो इसके चारों कोनों पे हम एक कट लगाएंगे। अक्सर क्या होता है, हम बीच में से कट करते हैं तो उसके बीज भी अच्छी तरह से निकल नहीं पाते। अब देखो कितने आसान तरीके से हमने इसके बीजों को अलग कर लिया है। तो लीजिए, इसी तरह हम दूसरे के भी बीज को निकाल देते हैं। तो लीजिए, बीज एकदम आसानी से निकल चुके हैं। तो हमने दोनों शिमला मिर्ची के बीजों को निकाल कर अलग कर दिया। अब चलते हैं गैस की ओर। गैस पे रखा है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई में डाल दिया है डेढ़ चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा इसमें डालेंगे आधा चम्मच जीरा, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और इसी के साथ हम डाल देंगे दो बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है तेल में। और अब हम डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम हल्दी पाउडर डाल देते हैं वन फोर्थ टीस्पून। आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें धनिया का पाउडर। उसी के साथ ऐड करेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची। थोड़ा सा डालेंगे अमचूर का पाउडर और थोड़ा सा हम गरम मसाला ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। और अब डालेंगे नमक। तो नमक हमें 75% ही डालना है और नमक से हमारे टमाटर अच्छी तरह से गल जाएंगे। मेरे पास थोड़ी रखी हुई थी हरी मटर, तो मैंने वो भी ऐड कर दिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगा के कम से कम दो मिनट के लिए पका लेंगे। दो मिनट के बाद हमारे टमाटर बहुत अच्छी तरह से गल गए हैं और चम्मच से मैश हो जा रहे हैं। तो इसे हम थोड़ा सा अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो ये अच्छे से मैश भी हो गए। अब हम इसमें डालेंगे चार आलूओं को। तो चार आलूओं को मैंने अच्छी तरह से उबाल कर इसे मैश करके ले लिया था। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि मसाले हमारे अच्छी तरह से कोट हो जाएं। तो हमारे मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। और अब इसमें ऐड करेंगे हम हरी धनिया। हरी धनिया से फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो हमारी चटपटी सी टेस्टी सी आलू की सब्जी या आलू का मसाला तैयार है। तो आप इसमें और भी सब्जियां ऐड कर सकते हैं। अब हमने ले लिया, हमने जो शिमला मिर्ची कट करके रखी थी, अब इसमें हम आलू के मसाले से फिल करेंगे। तो अच्छी तरह से मसाले को दबाते हुए शिमला मिर्ची में भर लेना है। तो ये बहुत अच्छे से भरा जाएगा क्योंकि हमने कट बहुत अच्छे से किया है। तो लीजिए, हमने सारे इसी तरह शिमला मिर्ची भर के तैयार कर लिया। अब चलते हैं हम गैस की ओर। गैस की ओर मैंने रख दिया एक कढ़ाई। कढ़ाई में डाल देंगे दो चम्मच तेल और तेल जैसे ही गर्म होने लगेगा उसमें हम हमारे शिमला मिर्ची को ऐड करेंगे। तो हमें आलू के साइड ही इसे उल्टा करके रख देना है। तो हम सारे शिमला मिर्ची को कढ़ाई में लगा देंगे।
और जो 25% बचा था नमक हम शिमला मिर्ची के ऊपर डालेंगे। तो कभी-कभी क्या होता है, नमक ना डालने से वो फीके लगते हैं। इस तरह से बहुत अच्छी तरह से शिमला मिर्ची में भी अच्छा नमक का स्वाद आएगा। अब हम इसे पलट लेंगे। तो देखिए एक साइड से बहुत अच्छे से लाल हो गए हैं। तो कम से कम इसे तीन मिनट ढक के पकाना है। शिमला मिर्ची बहुत जल्दी गल जाता है। तो देखिए कितना अच्छा इसको कलर आया है, हमारे आलू भी अच्छे फ्राई हो गए हैं। और अब एक साइड से हमें और दो मिनट पका लेना है। तो दो मिनट बाद हमारी शिमला मिर्ची बहुत अच्छे से बनके तैयार है। तो बहुत आसान है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और झटपट से ये बन भी जाते हैं। तो आप इसे टिफ़िन वगैरह में भी बना के दे सकते हो या तो दाल चावल के साथ साइडर डिश में भी आप सर्व कर सकते हो। तो इसकी हम प्लेटिंग कर लेते हैं। तो लग रहा है ना मुंह में पानी आने जैसा शिमला मिर्ची। तो जो शिमला मिर्ची नहीं भी खाते हैं ना, आप इस तरह से बना के खिलाओगे ना तो उंगलियां चाट लेंगे। तो थोड़ी सी हरी धनिया से गार्निश कर लेते हैं। तो फ्रेंड आपको रेसिपी कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो थोड़ा भी तो लाइक करिए और मेरे चैनल पर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।